नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको YouTube channel Finyoedge पे। IDFC limited एक ज़बरदस्त रिटर्न आपको दे सकता है। IDFC limited का शेयर का प्राइस, इसके पहले जब हम लोगों ने video बनाया था और IDFC को लेकर टारगेट प्राइस वगैरह दिया था तो 65 67 रुपीज़ के आसपास स्टॉक ये चल रहा था और अभी देख सकते हैं स्टॉक का प्राइस 87 रुपीज़ के ऊपर चल रहा है। IDFC का ये video में हम लोग बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन देखने वाले हैं और इस video देख इस video देखने के बाद आपको भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा IDFC limited के शेयर को लेके, IDFC limited को लेके। एक टारगेट प्राइस देखेंगे, क्या टारगेट प्राइस होना चाहिए, तो बहुत सारे अपडेट्स है दोस्तों। रिक्वेस्ट करते हैं video पे पूरा बने रहिए, कहीं पे भी स्किप मत कीजिए ताकि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। तो दोस्तों IDFC first bank का न्यू जो एक हाई प्राइस बना है 52 वीक का, वो है 87.95 पैसा। तो इसने पहले का जो हाई प्राइस वगैरह था वो इसने क्रॉस किया और उसके बाद इसका 52 वीक का हाई प्राइस बनाया 87.95 पैसा। तो स्टॉक उतना स्ट्रॉन्ग है कि इतना प्राइस तक ज़बरदस्त उसने अपना जो इसका प्राइस है उसको खींचा है और 87 रुपीज़ तक पहुंच गया या फिर 88 रुपीज़ तक पहुंच गया स्टॉक। अभी यहाँ पे एक दिन के अंदर स्टॉक का जो है स्टॉक में लगभग 3.1% का तेज़ी बनता हुआ दिखा है। वन वीक के अंदर बात करते हैं दोस्तों तो 4.5% का तेज़ी बनता हुआ दिखा है IDFC limited के शेयर में और वन मंथ के अंदर 5.60% का रिटर्न यहाँ पे दिया है IDFC ने। IDFC share अभी एक स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर कहा जा रहा है और आगे भी हो सकता है कि एक स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर ही रहा, रहा रहे। अभी यहाँ पे अगर देखेंगे
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
अगर देखेंगे तो ड्यूरेबिलिटी जो है वो है 70 आउट ऑफ 100, वैल्यूएशन है 42.80। छः महीने के अंदर IDFC के शेयर ने यहाँ पे एक प्राइस बनाया था, आप देख सकते हैं। उसके बाद स्टॉक में गिरावट बना 83 रुपीज़ के बाद स्टॉक में जो है गिरावट बनाया तो वो था 74.35 रुपीज़। बहुत बड़ा एक बल्क डील भी हुआ है IDFC first bank के शेयर में, वो भी हम लोग आगे आपके साथ जो शेयर करने वाले हैं। तीन महीने के अंदर IDFC first bank के शेयर में यहाँ पे एक गिरावट बनता हुआ दिखा था दोस्तों 74.35। तो अगर आप देखते हैं तो इस स्टॉक में जो है IDFC limited में 74 से लेके 79.80 के बीच में बहुत से जो है यहाँ पे खरीदारी हुआ रहेगा। वन मंथ के अंदर देखते हैं तो वन मंथ के अंदर जो यहाँ पे एक स्टॉक में गिरावट बनता हुआ दिख रहा है वही है 74.35 पैसे का। वन वीक के अंदर बात करते हैं दोस्तों तो वन वीक के अंदर स्टॉक में ज़बरदस्त यहाँ पे जो है रिटर्न देखने को मिला है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटा सा बोल सकते हैं कि गिरावट बनता हुआ दिखा था और 83 के आसपास, उसके बाद स्टॉक में जो है 83.55 के बाद स्टॉक में ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिला और वन डे में स्टॉक में अच्छा खासा यहाँ पे तेज़ी बनता हुआ दिखा है।
अभी IDFC लिमिटेड का अगर आप देखते हैं इस सेक्टर्स में बहुत सारे शेयर्स हैं। IDFC लिमिटेड है, बजाज फाइनेंस है, एसबीआई कार्ड है, ऐसे बहुत सारे शेयर्स आपको IDFC के सेक्टर में अगर आप देखते हैं तो आपको देखने को वो मिल जाएगा। तो ये सब स्टॉक में से देखेंगे दोस्तों, बजाज फाइनेंस वगैरह भी जो है बहुत ही बढ़िया शेयर है। IDFC एक छोटा अमाउंट का शेयर है और स्टॉक में ज़बरदस्त जो टोटल रेवेन्यू था वो था 57.9 परसेंट का। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, माफ़ कीजिए, जो टोटल रेवेन्यू था वो माइनस में था 57.9 परसेंट, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस वो भी माइनस में था 94.2 परसेंट का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है 46.4 परसेंट माइनस में था और जो नेट प्रॉफिट हुआ था कंपनी का IDFC लिमिटेड का वो था 26.7 परसेंट जंप देखने को नेट प्रॉफिट में मिला है। अभी यहाँ पे IDFC first bank का जो थोड़ा टेक्निकल इन्फॉर्मेशन हम लोग देखते हैं इसका वॉल्यूम को लेके, तो वॉल्यूम दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है, तो क्या होता है जैसे शेयर मार्केट में कुछ गिरावट बनता है तो सबको लगता है कि जो अच्छा शेयर्स है वो भी गिरावट देगा। तो देखिए अच्छा शेयर्स भी गिरावट देता है। आप एक कोई भी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी भी का भी शेयर खरीदते हैं तो भी आपको उसमें गिरावट बनता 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 हुआ दिख सकता है या फिर दिखता है। आपको वो समझना है कि आपने जो शेयर खरीदा है वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है क्या, कंपनी कौन सा है, ये सब कुछ देखना चाहिए। तो अभी यहाँ पे अगर दोस्तों देखते हैं थर्टी जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू में एफ के पास स्टेक था 20.58 परसेंट का और 30 सितंबर 2022 में एफ ने जो स्टेक यहाँ पे कर दिया है 21.22 परसेंट का। तो एफ ने स्टेक यहाँ पे बढ़ाया है। अदर इंस्टीट्यूशन के पास स्टेक 18.55 परसेंट का था और अदर इंस्टीट्यूशन ने स्टेक बढ़ाया है 20.93 परसेंट का। वही बात करते हैं दोस्तों म्यूचुअल फंड के पास जो है 10.31 परसेंट का स्टेक था और यहाँ पे देख सकते हैं म्यूचुअल फंड ने जो है 12.45 परसेंट का स्टेक कर दिया है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो इतने सारे बड़े बड़े जो बोल सकते हैं कि एफ हो गया, अदर इंस्टीट्यूशंस हो गया, म्यूचुअल फंड्स हो गया, इन लोगों ने यहाँ पे स्टेक बढ़ाया है। तो ऐसे ही ये लोग स्टेक नहीं बढ़ाते हैं। जब इन लोगों को लगता है कि बहुत बड़ा प्रॉफिट मिल सकता है स्टॉक में, तभी जाके स्टॉक का जो है स्टेक बढ़ाते हैं या फिर उसमें जो है खरीदारी करते हैं। तो अभी यहाँ पे दोस्तों अगर देखेंगे तो IDFC first bank का जो अभी रिजल्ट भी आने वाला है, जो कि लगभग शायद से ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को इसका रिजल्ट आएगा IDFC first bank का। और ऐसा माना जा रहा है कि हो सकता है कि IDFC first bank एक अच्छा रिजल्ट पोस्ट करे। अभी यहाँ पे अगर आप शेयर खरीदते हैं तो डिविडेंड के बारे में अगर बात करते हैं तो डिविडेंड जो है यहाँ पे कुछ खास, मतलब बहुत खास यहाँ पे डिविडेंड देखने को नहीं मिलता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इसके पहले एक डिविडेंड IDFC first bank का, माफ़ कीजिए IDFC first bank नहीं, IDFC ने जो है IDFC limited ने जो डिक्लेयर किया था वो था फिफ्टीन टाइम्स। अभी अगर देखें फिफ्टीन डिविडेंड्स IDFC ने दिया है, IDFC limited ने दिया है। और डिविडेंड आप देख सकते हैं एक रुपया ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी फाइव पैसा।
ये सभी डिविडेंड देखने को मिल रहा है। तो कुछ बड़ा डिविडेंड आपको IDFC फर्स्ट में माफ़ कीजिए IDFC लिमिटेड में शायद से देखने को ना मिले। और IDFC first bank में अगर देखेंगे तो डिविडेंड IDFC बोलिए, IDFC first bank बोलिए, डिविडेंड कुछ खास नहीं देते हैं। तो IDFC limited का शेयर अगर हम लोग अभी खरीदते हैं eighty seven rupees point eighty seven point ninety five के आसपास चल रहा है, तो 87 में भी ये शेयर मिलता है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है एक टारगेट प्राइस रख के चलना है और बहुत ज़्यादा टारगेट प्राइस नहीं रखना है। हमें लगता है कि एटी नाइन रुपीज़ के आसपास एक टारगेट प्राइस रख के चलना चाहिए। और यहाँ पे ये चीज़ अगर देखेंगे तो स्टॉक में जो गिरावट भी बनता है बहुत ज़बरदस्त IDFC limited में, तो यहाँ पे आपको एक स्टॉप लॉस रखना है। स्टॉप लॉस में जब गिरा, माफ़ कीजिए, जो स्टॉक में जब गिरावट बनता है तो बहुत ज़्यादा गिरावट बनता हुआ दिखता है। तो फिलहाल अभी स्टॉक 52 वीक के हाई प्राइस में चल रहा है और इसका रिजल्ट भी अभी है जो कि शायद से ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी तक है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन अगर यहाँ पे है तो इसके चलते अगर देखेंगे तो हो सकता है कि ये स्टॉक जो है एटी नाइन रुपीज़ के आसपास बहुत ही जल्दी आपको देखने को मिल जाए। इसका मतलब दोस्तों ये बिल्कुल भी नहीं है हम लोग कह रहे हैं आपको IDFC limited का शेयर खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करते हैं जब भी कोई शेयर खरीदते हैं या बेचते हैं खुद से एक बार ज़रूर research कर लीजिए शेयर खरीदने से पहले या बेचने से पहले। तो दोस्तों वीडियो को यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। आशा करते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा।